बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। साठवां दिन, डे सिक्सटी, श्री सिंधी मंथन। हे प्राण प्रियतम, आपके और हमारे, हमारे और आपके बीच में कौन है? केवल आप ही हैं। कितनी सुंदर बात इंद्रावती जी ने ये लिख दी है पिया जी की आवेशित वाणी में। पिया ने स्वयं लिखवा दी है उनसे। कहते हैं हमारे और आपके बीच में कोई और है नहीं, बीच में भी केवल आप हैं, वहां भी जगह नहीं है किसी और के आने की। तेरे मेरे बीच में भी तू ही है, हर समय मेरे दिल में तू है, तो मेरे और आपके बीच में भी कोई और नहीं हो सकता। मेरी दसों दिशाओं में तू ही तू है। कितनी सुंदर ये बात लगी। और ये देखिए, तेरे और मेरे बीच में भी तू ही है। सुंदर साथ जो बना रहे हैं ना, हैट्स ऑफ टू यू, अति सुंदर, बहुत सुंदर। आपकी सेवाओं के चरणों में एक एक सुंदर साथ जो सेवा कर रहा है, अति सुंदर। I can't believe it कि इतना समय आप अपनी दिनचर्या में से निकाल निकाल के, और वो भी प्रेम भरी सेवाएं, भाव भरी सेवाएं, किसी को कहा नहीं जाता सुंदर साथ जी, अपने आप आ रहे हैं कि हमने ये करनी है, हमें ये कम है, हमें और दीजिए, हमें और दीजिए। बहुत सुंदर, आपके सेवा भावों को प्रणाम। आइए सुंदर साथ जी, अब ये किस चौपाई में आता है? ये तो पहली बार मैंने सुना कि मेरे और तेरे बीच में दज्जाल नहीं है, मेरे और तेरे बीच में भी आप ही हैं। ये स्थिति कब आती है? जब हम दज्जाल को निर्मूल कर देते हैं, जब उसका अस्तित्व खत्म हो जाता है ना हमारे जीवन से, हम उसको भी प्रणाम करते हैं कि तूने, तुझे मेरे पिया ने भेजा है, तू भी उनका ही दूत बन के आया है। तो उस समय वो दज्जाल भी नहीं दिखाई देता। कहते हैं आपके और मेरे बीच में भी आपका ही हुक्म खड़ा है, आप खुद खड़े हैं, आप आपके और मेरे बीच में। अति सुंदर ये वाणी, इतनी सुंदर है सुंदर साथ जी, इसको ऐसे ही नहीं पढ़ जाना, पारायण पढ़ लिया ऐसे ऐसे करके टीका भी पढ़ लिया ना, अगर ऐसे उंगली घुमा घुमा के टीका भी पढ़ लिया तो फिर कुछ फर्क नहीं हुआ पारायण पढ़ने में और टीका पढ़ने में भी। एक ही चौपाई पढ़िए, एक चौपाई क्या एक चरण पढ़िए, पर वो चरण पिया के चरण अंदर ले आए, ऐसे पढ़िए उस चरण को। ज्ञान दृष्टि से तो ले ही आए, आगे तो जैसे धनी की इच्छा, जो पल लोमो फूज पे उन्होंने लिख रखा है, इस पल मैं तुझे दर्शन देने वाला हूँ, वो तो उन्होंने दे ही देने हैं सुंदर साथ जी। और हम ऐसा कर सकते हैं, डायरेक्टर साहब को वो सीन पहले फिल्माना पड़ जाए, जो सीन तूने इतने साल बाद फिल्माने की सोची हुई है ना, वो अभी करना पड़ जाए, ऐसे प्यार कर लीजिए सुंदर साथ जी। उनको प्रीपोन करने पड़ जाए उनको दर्शन भी अपने, ऐसे मजबूर कर दें कि पिया तेरे बिना मैं रह नहीं पा रही। आइए स्वामी जी के शब्दों में सुंदर साथ जी, जो शब्दों में भी बल है उनके, आइए उनसे वो बल ले लें। स्वामी जी के हृदय में से वो बल ले लें। क्या कहते हैं, हम द्रष्टव्य पढ़ रहे थे, श्री इंद्रावती जी पांचों शक्तियों की बात हो रही थी सुंदर साथ जी, ये पांचों मिल भई महामत, और क्या उन्होंने एक्सप्लेन किया चौपाई पे चौपाई, उसके अंदर सब चौपाई, उसके अंदर और रेफरेंस की चौपाई। वाह भाई वाह Rajji, क्या देने पे आप आ गए हैं। तो डर कौन कह रही हैं, इंद्रावती जी कहते हैं, तो डर बड़ा मोहे लगत जो गुनाह कया इन पर। कहते श्यामा जी पे गुनाह लग गया है। ये आप वाणी पढ़ेंगे ना, बार बार इंद्रावती जी अपने डर को बताती हैं, मुझे बड़ा डर लगता है मेरे पे भी गुनाह लग जाएगा, आपने तो श्यामा जी को पे भी लगा दिया, उनकी भी हंसी का मौका आपने छोड़ा नहीं है, हंसी का ही खेल है, अब मेरे पे कौन कौन सा लगा दोगे पिया जी, मुझे बहुत डर लगता है। माफक रू अल्लाह के कोई मर्द नहीं बराबर, उनकी बराबरी पे तो मैं भी नहीं हूँ, मेरे को कौन सा गुनाह लगेगा। श्यामा जी के ऊपर गुनाह लगने के बाद श्री खिलवत में लिखा हुआ है सुंदर साजी प्रकरण चार चौपाई सात, अब मुझे बहुत डर लगने लगा है, श्यामा जी के बराबर तो ना तो कोई शक्ति वाला है ही नहीं, कोई उनके बराबर नहीं है। भावार्थ, इस चौपाई में श्यामा जी को मर्द कहने का भाव शक्तिमत्ता से है। अर्धांगिनी के अंदर तो प्रियतम बसा होता है, उसके अंदर माया नहीं बसी होती सुंदर साथ जी, शक्ति भी फिर माया जैसी क्षीण ही होगी। हमने दिल के अंदर माया बसा रखी है ना, तो शक्ति भी इतनी सी माया जैसी है, कभी होती है कभी नहीं होती, कभी हम लो फील करते हैं कभी हम हाई फील करते हैं। कहते हैं ना आज बहुत लो फील हो रहा है मुझे, मैं मैं भी इसी में ही हूँ सुंदर साथ जी, सेम सारी की स्थिति सेम ही है। तो इसीलिए कभी लो फील होता है, कभी हाई होता है, कभी मीडियम होता है, क्योंकि माया ऐसी होती है। अंदर पिया बसे हो तो लो होता ही नहीं कभी, बल लो फील हो ही नहीं सकता कभी, उसका बल हमेशा हाईएस्ट पावर्स में रहता है, हाईएस्ट कैपेसिटी में रहता है उसका बल। तो अंगना को भी वैसा ही फील होता है, कोई डर नहीं लगता उसको, कोई मन में भय, कोई द्वंद्व नहीं चलता, अब ऐसे ऐसे कुछ नहीं चलता, क्योंकि बहुत शक्तिशाली, बहुत बलशाली फील होता है। अंगना का बल है सुंदर साथ जी ये, उसको फील करना है बस, एक्टिवेशन करनी है, है पड़ा हुआ अंदर, निस्तेज पड़ा हुआ है बस।
एक्टिवेट नहीं कराया हुआ उसको। कौन एक्टिवेट करता है? सतगुरु करता है एक्टिवेट, ब्रह्मवाणी करती है एक्टिवेट, श्री बीतक साहब करती हैं उसको एक्टिवेट। इसीलिए रोज सुबह चितवनी में बैठ के उसको एक्टिवेट कर लीजिए। फिर चर्चा और चितवन, पहले चितवनी में बैठ के एक्टिवेट कीजिए, फिर चर्चा, सहूर, आपस में बातचीत, पूरा दिन कभी ये सुन लिया कभी ये, धनी का ही इन श्रवण अंगों में डालते चले गए। हम माया में गए ही नहीं, रले ही नहीं। एक्टिवेट तो करा लिया सिम, पर उसको बार बार रिचार्ज भी तो कराना पड़ता है कि नहीं कराना पड़ता? तो वो सुनना पड़ेगा सुंदर साथ जी। हम एकदम आउट ऑफ टच नहीं हो सकते हैं, उसकी चार्जिंग खत्म हो जाती है, उसमें पे करना पड़ता है, एवरी मंथ करना पड़ता है या एवरी डे करना पड़ता है, क्योंकि माया खींच के ले जाती है सारा उसका। हम कॉल्स करते हैं तो चला जाता है ना पैसे, हमें एवरी मंथ रिचार्ज कराना पड़ता है या एवरी डे माया खींच के ले जाती है, हमें एवरी डे उसको रिचार्ज कराना पड़ता है सुंदर साथ जी। इसीलिए ब्रह्मवाणी से पूरा दिन किसी ना किसी माध्यम से जुड़े रहिए। इधर से सुनाई दे रही है, इधर से, नो बॉन्ड पर्टिकुलरली, जहाँ से अच्छा लगता है सुंदर साथ जी सुनिए, छोड़िए, कोई रोकता हो आपको छोड़ दीजिए, अपना सोचिए, जहाँ से प्यारी बातें लगती हैं ले लीजिए, धनी को दिल में बसाना है बस। आध्यात्म जगत में लौकिक स्त्री या पुरुष भाव के लिए कोई भी स्थान नहीं होता, वहाँ जेंडर होता ही नहीं है एक्चुअली। यहाँ के भावों से समझाया जाता है क्योंकि यहाँ हमें समझ नहीं आती, अध्यात्म जगत में नहीं होता। पुरुष का तात्पर्य यही है, पुरी पुरुषयनाथ इति पुरुष, अर्थात ब्रह्मपुरी में सर्वत्र पूर्ण होने से पर ब्रह्म को पुरुष कहा जाता है। लीला रूप में वे ही स्वयं श्यामा जी और सखियों के रूप में है। इस प्रकार परम धाम में मारिफत की दृष्टि से श्री Rajji के अतिरिक्त अन्य कोई है ही नहीं। खुलासा प्रकरण 16 चौपाई 84 में स्पष्ट रूप से। अब इनके अंदर भी चौपाई, ये और खिलौने जो हक के सो दूसरा क्यों कहलाए। हक के जो खिलौने भी हैं ना, पशु पंखी हैं, वो दूसरे नहीं है, उनको भी अलग स्वरूप नहीं मानना चाहिए। एक जरा कहिए जो दूसरा, कहते एक जर्रे को भी नहीं कहा जा सकता कि ये Rajji से अलग है। जो हक बिना होए इब्तिदाए, उस किसी का अलग अस्तित्व है ही नहीं। कोई कोई मैट, कोई वहाँ पे एग्जिस्टेंस ही नहीं है किसी और की मेरे पिया जी के बिना। परम धाम में खिलौन, खिलौनों के रूप में जो पशु पक्षी आदि हैं उन्हें भी श्री Rajji से अलग स्वरूप नहीं मानना चाहिए। ये कौन कह रहा है? श्री खुलासा चौपाई सत, प्रकरण सत्रह चौपाई चौरासी। वहां के एक कण को भी श्री Rajji से भिन्न दूसरा स्वरूप तो तब कहा जाए जब वो अनादिकाल से ही पर ब्रह्म का स्वरूप अंग रूप ना हो, उससे अलग अस्तित्व किसी का हो तब तो उसको अलग कहा जाएगा। तो सारे अगर एक पूर्ण है तो बाकी भी सारे के सारे वैसे ही है ना सुंदर साथ जी। बहुत सुंदर। सूर्य पुल्लिंग है किंतु उसकी तेजस्विता स्त्रीलिंग है, चंद्रमा पुल्लिंग है किंतु उसकी शीतलता स्त्रीलिंग है। इसी प्रकार इन पाँचों स्वरूपों, वापिस आ रहे हैं अपनी बात पे, पाँच स्वरूपों से बात शुरू हुई थी कि गुणों को देखकर कदापि नहीं कहा जा सकता कि पाँच स्वरूप आए ही नहीं। ये तो सर्वविदित है, श्री देवचंद्र जी के अंदर श्यामा जी थी। पाँच स्वरूपों में से एक का तो प्रूव भी कर दिया कि थी, जो उस तन को छोड़कर श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान हुई। इस संबंध में श्री मुखवाणी क्या कहती हैं, बीतक साहब क्या कहती हैं, यह विचार करते श्री देवचंद्र जी बैठे दिल पर। और एक किसके दिल पर देवचंद्र जी बैठ गए आके? इंद्रावती जी के दिल पर। यानी कि मिहिर राज जी की गहन अवस्था जब होती है उनके दिल पर आकर देवचंद्र जी यानी श्यामा जी आकर बैठ गए। और एकांत करके देवचंद्र जी के अंदर Rajji भी हैं, श्यामा जी भी हैं, युगल स्वरूप उनके अंदर प्रवेश कर जाते हैं। और एकांत करके दिल हुआ विचार पर। श्री बीतक साहब प्रकरण सत्रह चौपाई छियालीस, ये हम कर चुके हैं सुंदर साथ जी। इन्हीं विचारों में डूबे डूबे श्री मिहिर राज जी विरह की गहन अवस्था को प्राप्त हो गए। कहाँ? कारागार में सुंदर साथ जी। परिणाम स्वरूप जो युगल स्वरूप श्री राज श्यामा जी श्री देवचंद्र जी के धाम हृदय में विराजमान थे, युगल स्वरूप देवचंद्र जी मतलब युगल स्वरूप, वही युगल स्वरूप श्री मिहिर राज जी के धाम हृदय में प्रत्यक्ष हो गए। एकांत के इन क्षणों में श्री इंद्रावती जी की आत्मा के धाम हृदय में महारास का सारा दृश्य घूमने लगा।
महारास का दृश्य हमें पता है ना सुंदर साथ जी, योग माया कितनी सुंदर है, कैसे कैसे फलों के वृक्ष लगे हैं, कैसे जमुना जी बह रही हैं, कैसे सखियाँ महारास कर रही हैं, कैसे इंद्रावती ने रिझा लिया है धनी जी को। कभी एक एक सखी एक एक कान्हा हो जाते हैं, इतनी रामतों में हो जाते हैं, आनंद का पारावार नहीं है, आभूषण झलकार कर रहे हैं। रात्रि कहने पर भी वहाँ रात्रि नहीं लगती, ऐसे लगता है प्रकाश, जैसे कि बल्ब पे काले रंग का वो बाँध दिया जाए उसमें भी प्रकाश आता है, ऐसा प्रकाश वहाँ में, वहाँ से आ रहा है। कितनी सुगंधी से भरा हुआ वो ब्रह्मांड, कैसे उथले वचन भी हुए, कैसे भोजन आरोगा झीलना की लीला, और इतनी उमंग, इतना आनंद ही आनंद कि वो कहने को तो यहाँ की एक रात्रि हम समझते हैं, पर वो इतनी लंबी क्योंकि योग माया की रात्रि। इतना आनंद लिया हमने धनी जी के साथ। इंद्रावती जी तो कह ही देती हैं कि बस पिया, मैं और नहीं समा पाऊँगी, इतना आनंद, और उनके माध्यम से हमें भी मिल रहा है। ये सारा दृश्य इंद्रावती जी की आत्मा के धाम हृदय में घूम रहा है। कैसा उन्होंने आनंद लिया वहाँ पे, वो सारा अंदर समाहित हो रहा है। भावार्थ, इस चौपाई के दूसरे चरण में कथित श्री देवचंद्र जी से तात्पर्य श्री युगल स्वरूप से है, क्योंकि श्री देवचंद्र जी के धाम हृदय में 1712 से पहले युगल स्वरूप लीला कर रहे थे, क्योंकि 1712 में उन्होंने नश्वर तन का त्याग कर दिया था, तो तब वो मिहिर Rajji के अंदर समा गए थे। लगे चर्चा करने वर्णन वाणी, वर्णन वाणी स्वरूप यो करते दिल खुला। ये कितना सुंदर होता है सुंदर साथ जी ये, कि ये चर्चा करने, वाणी स्वरूप वर्णन करने, यो करते करते क्या हुआ, दिल खुला। बहुत सुंदर। ये आ जाएगी सुंदर साथ जी उपमा। Prannath जी की शोभा इंद्रावती जी को मिली है, पर जो जो उनके साथ हुआ है, पिया जी के दर्शन हमें भी मिल सकते हैं। बार बार स्वामी जी ने लिखा हुआ है श्री मुखवाणी में, शोभा उनके जैसी किसी की नहीं हो सकती, पर वो लाभ हमें सारा मिल सकता है दर्शनों का। हम भी धनी को देख सकते हैं। उन्होंने ऐसा नहीं किया कि इंद्रावती देख सकती हैं, इंद्रावती तो खुद कितनी कोशिश कर रही हैं, आओ मैं सिखाती हूँ, कौन पिया करवा रहे हैं, मेरे पास लेकर आओ इनको।
क्योंकि व्याकुलता किसके पास है? धनी जी के पास है, हमारे पास नहीं है। हम नहीं हो पा रहे व्याकुल। यूँ करते दिल खुला, बैठे दिल सुंदर रूप अनूप। बहुत सुंदर सुंदर साथ जी। श्री बीतक साहब प्रकरण सत्रह चौपाई सैतालीस। श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में श्री राज श्यामा जी का अति सुंदर अनुपम रूप विराजमान हो गया। उनके धाम हृदय में श्री Rajji के जोश आवेश के विराजमान हो जाने से उनके मुख से श्री Taartam वाणी का अवतरण प्रारंभ हो गया। क्योंकि आवेशित वाणी को संपादित कौन करता है, बाहर कौन उसको प्रेजेंट कौन करता है, वो जोश की भूमिका होती है सुंदर साथ जी, संपादित करने की। अंदर तो आ गया ज्ञान, अब उसको बाहर भी निकालना है, वो जोश करता है। उसकी भूमिका कोई कम नहीं है, छोटी नहीं है। जिसमें महारास के जोश और आवेश का हम सब सुंदर साथ को पता है, उनमें ये दोनों एक ही नहीं है, बहुत डिफरेंस है इसमें। श्री Krishna त्रिधा लीला जरूर सुनिएगा सुंदर साथ जी, बहुत छोटे देखने में पर बहुत बड़े भेद हैं, बहुत बड़े रहस्य हैं श्री मुखवाणी के, जो ब्रह्मांगनाओं को क्यूरियोसिटी नहीं होगी अपने पिया के बारे में, अपने बारे में जानने में, तो क्या जीव सृष्टि को होगी। फेक मोहरे नहीं लगा के बैठना है हमने, कहीं ऐसा ना हो कि उस समय फेक कयामत के दिन का सोचिए सुंदर साथ जी, by chance one percent, zero point one percent की मोहरें लगा के बैठे हुए थे और कहा जाए कि ये तो जीव सृष्टि थी, क्योंकि ज्ञान हमने लिया नहीं है, जो नहीं ले रहे हैं अभी भी। सोचिए क्या बीतेगी, ऑल ऑप्शंस सोच के देखना है हम क्या कर रहे हैं। कहीं ऐसा हुआ तो क्या होगा। आज जीव सृष्टि को भी ये अवेलेबिलिटी है कि वो पिया के दर्शन कर सकती है, पर धनी से जुड़ना तो पड़ेगा, वाणी से, बीतक से, चर्चा से, चितवन से, श्री मुखवाणी से जुड़ना ही पड़ेगा उसके लिए। तो छोड़िए जो भी है, दावा पूरा रखना। कहते हैं जीव सृष्टि भी ब्रह्मांगना होने का दावा रखेगी ना, उसको भी दर्शन हो जाएँगे। कैसे भी हो, बस वाणी से जुड़ना है, जो भी है अंदर। खाली फेक मोहर नहीं लगानी, उनके लक्षण अपने अंदर लेके आने हैं सुंदर साथ जी।
ब्रह्म अंगना का दावा वैसा बल अपने अंदर रखना है। कहते हैं श्री Taartam वाणी का अवतरण प्रारंभ हो गया, पिया जी का अनुपम रूप। वाह सुंदर साथ जी, अति सुंदर रास श्यामा जी, जिस श्रृंगार का उन्होंने वर्णन किया हुआ इंद्रावती जी ने, वैसा श्रृंगार उनको दिखाई दिया प्रत्यक्ष। क्या क्या पहना है पिया जी ने, और उनके वस्त्राभूषण तन से अलग नहीं किए जा सकते, तन की ही शोभा है। कितना सुंदर परम धाम है। अभी तो कितना बताया गया जितना यहाँ पे बताया जा सकता है बस, जिसमें महारास के युगल स्वरूप की शोभा का वर्णन उनके मुखार बिंद से होने लगा। सबसे पहले सुंदर साथ जी स्वरूप के अंदर विराजमान होते ही Taartam वाणी का अवतरण प्रारंभ होता है। सबसे पहले उनके दिल में क्या महारास की रामतें घूमती हैं। महारास में जो जो आनंद हमने लिए, जो जो सुंदरता हमने देखी, जो पेड़ पौधे, जमुना जी, जो जो हमने वहां पे आनंद लिया, जिस आनंद का पारावार नहीं था, जैसे अंतर ध्यान हुए, कैसा विरहा देखा, कैसे कैसे रस, कैसे इंद्रावती केसर बाई का प्रेम भरा विवाद हमने देखा। नहीं पिया को अब हमें दे दो। सोचिए, वो सबसे पहले अवतरण हो रहा है। और हम कभी-कभी कहते हैं ब्रिज और रास को क्या करना है, सबसे पहले उनके हृदय से उतर रही हैं। श्री जी के हृदय में पिया जी के विराजमान होते ही पहली बार पहले उनके दिल में क्या चलता है, महारास की रामतें चलती, महारास का आनंद चलता है उनके अंदर और अवतरित होने लग जाता है हम सुंदर साथ के लिए। इंद्रावती के रास्ते पे चलना है ना, तो कितना प्रेम करना है महारास। प्रेम आएगा ही सुंदर साथ जी वहां से, प्रेम की भूमिका है वो। ब्रजरास को छोड़ नहीं सकते। अगर सोचते हैं तो चारों का यहाँ में भोग हो नहीं सकता सुंदर साथ जी। निकाल दीजिए अपने दिलों से सारी कटुता, एक पर्पस, एक लक्ष्य, तू ही तू, तू ही तू। सारे सुंदर साथ से प्रेम कीजिए।
सुंदर साथ तो क्या, सारे ब्रह्मांड से प्रेम कीजिए सुंदर साथ जी, क्योंकि सुंदर साथ से भी अगर हम इनसे प्यार करते हैं, इनसे नहीं करते ना, तो भी हमारे दिल में तो घृणा जा रही है ना, हमारे दिल में अप्रेम जा रहा है, विद्यमान है, तभी तो किसी से अप्रेम कर पा रहे हैं हम। मेरे दिल में उसका स्थान नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैं आगे नहीं बढ़ सकती उसके बिना, ये समझना है। जिस दिन दिल भीग जाएगा तो हर एक को प्रेम की तरंगे ही मिला करेंगी, तब समझिए कि यात्रा आरंभ हो रही है। सांकरी गली में दो समाते ही नहीं, खाली प्रेम ही समाता है प्रेम की गली में। युगल स्वरूप की शोभा का वर्णन महारास के युगल स्वरूप की उनके मुखार बिंद से होने लगा। श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय की दृष्टि जब संसार से हट गई, तब सुंदर साथ जी श्री राज श्यामा जी को देखने लगी और महारास की एक एक लीला प्रत्यक्ष रूप से दृष्टिगोचर होने लगी। तो उसे इस चौपाई के तीसरे चरण में इसको कहते दिल का खुलना। महारास दिखने लग जाए तो दिल का खुलना कहते हैं उसको, और जो उससे बचेंगे दिल कैसे खुलेगा सुंदर साथ। एक एक लीला प्रत्यक्ष रूप से आ, हम, हम लोगों ने श्री Krishna त्रिधा लीला में एक बात आई थी, स्वामी जी ने एक चौपाई में लिखा हुआ था, यदि हम योग माया में होने वाली इन लीलाओं को हृदयंगम कर लेते हैं तो मूल स्वरूप तक, मूल मिलावे तक जाने का रास्ता बहुत आसान और सुलभ हो जाता है। यदि इनको हृदयंगम कर लेते हैं आसान हो जाता है सुंदर साथ जी। बीए कर लेते हैं तो एमए करना आसान हो जाता है, बस ऐसी बात है ये। Nursery first class tenth class के बाद कहें एमए कर लें, नहीं कर सकते। बी की डिग्री ले लें तो एम बहुत आसान हो जाती है। अगर बी से बचते रहेंगे, नहीं हम तो ट्वेल्थ के बाद ही कर लेंगे ना, इसलिए इनको हृदयंगम करना पड़ेगा। अभी तक नहीं सुनी तो श्री Krishna त्रिधा लीला की प्लेलिस्ट है सुंदर साथ जी, जरूर सुन लीजिएगा। उसके अंदर बहुत सारी ऐसी बातें हैं, बहुत सारे ऐसे भेद हैं, बहुत रहस्य जो पिया बताना चाहते हैं, सारे टीका में लिखे हुए हैं। मैं अपनी तरफ से, मुझे तो कुछ आता ही नहीं है, I am a beginner सुंदर साथ जी, मैं बेचारी तो कुछ भी नहीं आता मुझे, तो सारा स्वामी जी ने लिखा हुआ है अपने टीका में, बस कड़ियों से कड़ियाँ जोड़ते चले जाते हैं पिया जी।
दिल का खुलना कहा गया। बहुत सुंदर लगा ये सुंदर साथ जी। इसका कथन यही सिद्ध कर रहा है कि श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में युगल स्वरूप ने विराजमान होकर लीला की है। युगल स्वरूप ने विराजमान होकर, यानी कि धीरे धीरे पाँचों शक्तियों के बारे में बता रहे हैं। बाकी कल करेंगे। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। मेरे प्यारे सुंदर साथ जी, आपके धैर्य को कोटिशः नमन, कोटि कोटि प्रणाम। इतने धैर्य से एक बेचारी बिगिनर सुंदर साथ जिसने पूरे टीके भी नहीं पड़े हुए, आप कितने प्रेम से सुनते रहते हैं और इतना आशीर्वाद भेजते रहते हैं। आपके चरणों में नमन सुंदर साथ जी। सतगुरु के बाद आपका बहुत बड़ा हाथ है बल को बढ़ाने में, इंस्पायर करने में, प्रेम करने में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्रणाम जी, प्रणाम जी।